जीजा की हत्या करने वाले साले को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी नाबालिग बताया गया है। आरोपी प्रेम विवाह से नाखुश था, अपनी बहन को पहले पति के साथ भेजना चाहता था।
चौदह अप्रैल को थाना सदर ग्वालियर रोड रोहता में राज नाम के युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। गोली सीने में मारी गई थी। गोली मारने वाला कोई और नहीं, राज की पत्नी का भाई यानी कि राज का साला था। राज का साला नाबालिग बताया गया है। नाबालिग साले को गिरफ्तार कर लिया गया है।
सदर थाना क्षेत्र में जो गोलीकांड चौदह तीन दो हज़ार तेईस को हुई थी, जिसमें एक व्यक्ति की हत्या, सोते हुए हत्या कर दी गई थी, उस मामले में पुलिस ने एक बाल अपचारी को गिरफ्तार किया है और स्थानीय लोगों के द्वारा बताया गया था कि उसी ने गोली चलाई है और उसके निशानदेही पे पुलिस ने दो तमंचे, दो जिंदा कारतूस और जो दो मोबाइल वहाँ से वो लेकर गया था, वो सभी बरामद किया है और इसमें अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।
जानकारी के मुताबिक राज की पत्नी रमा देवी ने अपने पति को छोड़कर राज के साथ प्रेम विवाह किया था। समा देवी के पहले पति से दो बच्चे भी हैं। बच्चों और पति को छोड़कर समा देवी अपने प्रेमी राज के साथ रहने लगी थी। समा देवी के बच्चे परिवार में कहते थे, मम्मी को वापस ले आओ। समा देवी के पिता भी बूढ़े हैं, रोते रहते थे। आखिर क्या हुआ? ऐसा बताया गया है। इसी बात से परेशान होकर समा देवी के भाई ने कानून को हाथ में ले लिया और सजा खुद तय कर दी। जिस सजा को समाज तय करता या कानून तय करता, उस सजा को समा देवी के भाई ने तय कर दिया, जो गैर कानूनी है।
ये इसकी वजह ये बताया जा रहा था कि ये काफ़ी नाखुश था, क्योंकि जो व्यक्ति था वो इसकी बहन के साथ वो हैदराबाद में रहता था और वो उसकी पूर्व की भी शादी हुई हुई थी और वहाँ से वो लोग चले गए थे। ये पूरा पूरा एक पारिवारिक मामला है, पारिवारिक तनाव में आकर और इस व्यक्ति ने ऐसा कार्य किया, ये इसने पूछताछ में बताया है।
हत्या को अंजाम देने के बाद आरोपी फरार हो गया था। इसके पीछे और भी कोई वजह हो सकती है। ऐसा माना जा रहा है कि हत्या का प्लान पहले से तैयार था। यही वजह है कि दो तमंचे अपने साथ लेकर आरोपी आया था। पुलिस ने दोनों तमंचों को भी बरामद कर लिया है। जीजा की गोली मारकर हत्या करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी नाबालिग बताया जाता है। ऐसा बताया गया है आरोपी की बहन के दो बच्चे पूर्व में शादी हो गई थी, पति को छोड़कर प्रेमी के संग चली गई थी।
आरोपी की बहन के बच्चे पिता को लाने की जिद मामा से करते थे। आरोपी के पिता भी आंसू बहाते थे। जानकारी के मुताबिक आरोपी को ये सब देखा नहीं गया और उसने इस घटना को अंजाम दे दिया, लेकिन कानून का सहारा लेना चाहिए था। सवाल ये भी उठता है, कोर्ट में हुए बयान के दौरान बहन ने अपने प्रेमी के साथ जाने की बात भी कही थी। इसी आधार पर प्रेमी के साथ आरोपी की बहन रह रही थी। इसी बात से गुस्से में आए आरोपी ने हत्या को अंजाम दे दिया। अपने साथी अखिल दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.